Hello my dear students, आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम है, चैप्टर अभी तक हमने फोर चैप्टर्स कर चुके हैं, आज न्यू चैप्टर है। चैप्टर का name complex number and the quadratic equation. Complex number, quadratic equation, quadratic equation के बारे में आपको थोड़ा सा आइडिया होगा, हम उसी को हम आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, हम उसी को उसके आगे कंटिन्यू करेंगे। इसका फर्स्ट लेक्चर है। Now start करते हैं नया complex number and quadratic equation. Now complex number and quadratic equation, सबसे पहले हम नंबर सिस्टम की बारी बात करेंगे। नंबर सिस्टम में क्या होता है, सबसे पहले फर्स्ट नेचुरल नंबर, थोड़ा सा मैंने पहले लिख लिया था, स्टार्ट करा था। नेचुरल नंबर क्या होते हैं, one two three four five. Then whole number, whole number में क्या होता है, जीरो और स्टार्ट हो जाता है, zero one two three four five. Then हमारे पास आते हैं इंटीजर्स। अब हम अगर इसमें इंटीजर्स नेगेटिव नंबर्स और ऐड कर देते हैं, minus one, zero, one, two, three and and so on, ये इंटीजर्स हो जाते हैं। फिर हमारे पास आते हैं rational number. Rational number, rational number में क्या होता है, अगर मेरे पास फ्रैक्शंस की फॉर्म में one by two, three by four इस तरह के आ जाते हैं। डेफिनेशन आपने पढ़ी होगी पी अपॉन क्यू की फॉर्म में, such that Q not equal to zero and the P and Q are integers, P and Q are integers. फिर इरेशनल नंबर, इरेशनल सब नंबर सबसे इजी नंबर इनकी डेफिनेशन होती है। इजी नंबर कैसे, which are not rational, which cannot be written in the form of P and Q, that is called irrational number, which are not rational. Definition ही यही है। नंबर किस तरह के, रूट टू, रूट थ्री या फिर non terminating, non repeating rational, non decimal numbers, ये सारे हमारे इरेशनल नंबर्स कहलाए जाते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है रियल नंबर। रियल नंबर किसके इक्वल होता है, rational plus irrational number, that is called real number. Rational plus irrational, that is called. अभी तक हमने ये नंबर्स पढ़े थे, इसी इन्हीं नंबर्स पर हमारी सारी स्टडीज़ होती थी। इन नंबर्स पर हमारी जितनी भी स्टडीज़ थी उसी से हम आगे स्टडीज़ करते थे। Now number system में अब नेक्स्ट हमारे पास आता है एक नया कॉन्सेप्ट। हम रियल नंबर से, मतलब अगर हम देखा जाए तो इस नंबर के बाद हमारी, उसके बाद हमारी स्टडीज़ बंद हो जानी चाहिए, आगे नंबर्स बढ़ने नहीं चाहिए। तो एक और नंबर हमारे पास डेवलप किया, Complex number.
हमें पता कैसे चला कहाँ पर हमारी जाके स्टडीज़ रुक जाती थी? कैसे? मान लिया मेरे पास लेट कोई इक्वेशन है x square plus x plus one equal to zero, तो हम क्या करते थे, here a equal to one, b equal to one and c equal to one, then d is equal to b square minus four a c, b equal to b, uh, d square b square minus four a c, one square minus four into one minus three, ये हो गया हमारे पास। हम लिख देते थे लेस देन जीरो, क्या लिखते थे, नो, नो सॉल्यूशन, या फिर हम ये लिखते थे नो रियल रूट्स, हम इसमें कोई भी रियल, रियल रूट्स नहीं थे। क्यों? डी नेगेटिव आ जाता था अगर हम इसको आगे सॉल्व करते थे तो। X equal to minus b plus minus root d upon two a, क्यों होता था ऐसा? क्योंकि स्क्वायर रूट के अंदर हम b, b is one and this is minus three, ऐसा इसलिए होता था क्योंकि हम स्क्वायर रूट के अंदर नेगेटिव नंबर्स नहीं पढ़ते थे। Square root minus three, square root minus four, square root minus five, ठीक है, स्क्वायर रूट माइनस, ये सब नहीं होता था, ठीक है, ये पॉसिबल नहीं होता था। तो ये हमारा क्या था, कॉम्प्लेक्स नंबर का थोड़ा सा मैंने आइडिया, अभी कॉम्प्लेक्स नंबर स्टार्ट नहीं किया, नंबर सिस्टम में यहाँ आके हमारी स्टडीज़ रुक गई, जिसके कारण हमें कॉम्प्लेक्स नंबर को इंट्रोड्यूस करना पड़ा। कॉम्प्लेक्स नंबर को इंट्रोड्यूस करने से पहले सबसे पहले हम क्या करते हैं, स्क्वायर रूट के अंदर नेगेटिव नंबर्स को हम देखेंगे। स्क्वायर रूट के अंदर नेगेटिव नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है। फर्स्ट, नोट, फर्स्ट कॉन्सेप्ट हम लेंगे, नोट करते हैं इसको। नंबर वन क्या कि अगर मेरे पास कहीं भी square root of minus one आएगा तो हम इसको लिखेंगे आई, आई को हम बोलते हैं आयोटा। ये आप लर्न कर लो, क्रैम कर लो, और कुछ नहीं है इसमें, किसी तरह की कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है। इसमें सीधा है कि जहाँ भी स्क्वायर रूट में माइनस वन आएगा हम उसको आई लिखेंगे। आई का मतलब होता है इमेजिनरी पार्ट, इमेजिनरी, आई को हम इमेजिनरी बोलते हैं। इमेजिनरी का क्या मतलब होता है? इमेजिनरी का मतलब एज्यूम किया हुआ, हमने इसको सब एज्यूम कर लिया कि हम इसको आयोटा लिखेंगे। नाम से ही हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ें रियल, रियल का क्या मतलब होता है, जो हमारी रियल लाइफ की सिचुएशंस होती है। कॉम्प्लेक्स का क्या मतलब होता है, जो हमारी कॉम्प्लेक्सिटी, जब भी स्क्वायर रूट में के अंदर नेगेटिव आएगा कॉम्प्लेक्स हो गया।
ठीक है, डिफ़िकल्टीज बढ़ जाती हैं। हालांकि हमारे यहाँ बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है इमेजनरी, हमने इमेजिन किया। ये सब जो स्टडीज़ है, कोई भी चीज़ है, ये जो आगे जो हमारी स्टडीज़ रुक गई थी उसको आगे बढ़ाने के लिए हमें Complex Number की, आ, हमें Complex Number की ज़रूरत पड़ी और कुछ नहीं। ठीक है, नाउ स्क्वायर रूट, अगर कहीं पर हमारे पास square root of minus four आया तो हम इसको क्या लिखेंगे, फोर का तो स्क्वायर रूट टू और स्क्वायर रूट ऑफ आयोटा, और square root of minus one I. Square root of कहीं पर अगर माइनस फाइव आया तो हम क्या लिखेंगे, रूट फाइव आई। ठीक है, फर्स्ट कॉन्सेप्ट ये हो गया। सेकंड मैंने एग्जांपल दिया। नाउ थर्ड, अगर मेरे पास कहीं भी I raise to the power twenty four है, ठीक है, तो हम क्या करते हैं, हम इसको I square raise to the power twelve लिख सकते हैं। And I, if I is, if I is equal to root of minus one, then the I square is equal to minus one. तो हम माइनस वन लिख देंगे इसको, minus one raise to the power twelve. अगर कहीं भी ये चीज़ आपने पढ़ी होगी, कहीं भी अगर माइनस की पावर ऑड नंबर है, माइनस वन की पावर, तो हमेशा माइनस वन आएगा। ठीक है, ऑड नंबर। और अगर कहीं पर minus one raise to the power even number है तो क्या आएगा, प्लस। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन। फर्स्ट एग्जाम्पल, इस, इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, वन वन मार्क के क्वेश्चन इस तरह के आते हैं। फोर्थ, अगर यही चीज़ मैं ले लूँ I raise to the power forty seven ले लेते हैं सपोज, तो हम क्या करेंगे, फोर्टी सेवन को, forty seven can be written as I raise to the power forty six into I. या आपने ये वाली ये फार्मूला पढ़ा होगा, a raise to the power m plus n is equal to a raise to the power m into a raise to the power n. ये हमारा कॉन्सेप्ट था कॉम्प्लेक्स उसका एक्सपोनेंट में। तो आई रेस, अब इसको मैं क्या टू से डिवाइड करूँगा, I square forty six into iota. तो आई स्क्वायर किसके इक्वल हो गया हमारे पास, I square is minus one, sorry forty six मैंने गलत लिख दिया, ट्वेंटी थ्री आएगा, टू से डिवाइड करिए, I raise to the power twenty three into iota and the iota raise to the minus one, तो ये माइनस हो गया। मैंने इस वाले कॉन्सेप्ट को आप देखिए, अगर ऑड नंबर है तो नेगेटिव, इवन नंबर है तो ये छोटी छोटी चीज़ें याद भी रखनी पड़ती हैं मैथ्स में। ठीक है, तो इसका मतलब I raise to the power forty seven can be written as this.
इसको हम ये लिख सकते हैं, ठीक है। इस तरह के हमारे पास क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है, वो one one mark, one mark question iota के साथ मैंने आपको बता दिया। वन मार्क क्वेश्चन कई बार हमसे इस तरह के पूछ लिए जाते हैं। नाउ अब आती है हमारी बारी Complex Number की। Complex Number अब स्टार्ट हुआ है। पहले हमने आयोटा एक कॉन्सेप्ट था, Complex Number क्या होता है? Complex Number को हम जेड से डिनोट करते हैं, Z equal to A plus I B. If any number can be written as, as में ये this one A plus I B की फॉर्म में, where A and B are real number, where A and B are real number, then it is called, it is called complex number. अगर हमारे पास कोई भी नंबर इस फॉर्म में है तो हम, हम क्या कह सकते हैं कि it is a complex number, it is complex number. हम इसको ये बोलेंगे कि ये हमारा Complex Number है अगर मेरे पास, ठीक है। Complex Number को हम आगे बढ़ते हैं, कुछ इसमें कुछ प्रॉपर्टीज़ कुछ है वो हम स्टार्ट करते हैं, है ना। Complex Number में क्या Complex Number मैंने क्या बोला, Z equal to A plus I B is called complex number where A and B belongs to real number, set of real number, set के उसमें पड़ा होगा, ठीक है। ए एंड बी किसमें, सेट ऑफ रियल नंबर, ये हो गया, ठीक है। A and B are set of real number. इस ए जो हमारा, जिसमें हमारा आयोटा नहीं होता, इस ए को हम बोलते हैं real part of Z, real part of Z और denoted by real of Z. फिर बी को हम बोलते हैं इमेजिनरी, जिसके साथ आई होता है उसको हम बोलते हैं imaginary part of Z, that is I M G. कहीं पर I am Z भी लिखा होता है, I M G of Z, imaginary part of Z, that is called complex number, ठीक है। इसको हम रियल पार्ट ऑफ जेड बोलते हैं। अब कॉन्सेप्ट ये आता है, ऐसे तो एकदम से एकदम सवाल है सर, क्या हमारे पास जेड इक्वल टू क्या टू है, whether it is a complex number और not, it is complex number और नॉट, Yes, it is real number. Yes, it is real number. ये रियल नंबर है। Whether it is complex number और नॉन, क्या ये कॉम्प्लेक्स नंबर है? तो कॉम्प्लेक्स नंबर की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग क्या हुआ, जेड को हम क्या लिख सकते हैं, two plus I into zero. It can be written as two zero two and zero are real numbers. If any number which can be written as is this form is called complex number. Yes, it can be. It is also called complex number. Complex number, ये कॉम्प्लेक्स नंबर भी कह सकते हैं हम इसको। यहाँ पर एकदम से एक क्वेश्चन आता है ये कि क्या ये टू भी कॉम्प्लेक्स नंबर है या नहीं, ठीक है। हाँ, टू हर नंबर कॉम्प्लेक्स नंबर हो गया। हर, आप देखिए जो हो नेचुरल नंबर है, नेचुरल नंबर है, क्या इसको हम होल नंबर कह सकते हैं? यस, कह सकते हैं। Every natural number is whole number, every whole number is integer, every natural number is whole number, every whole number is integer, every integer is rational number, every rational number is real number and every real number is complex number. सब एक दूसरे के सबसेट हैं ये। अब आती है इरेशनल की, तो इरेशनल हम अलग से लिखते हैं, ठीक है, इस तरह। तो हर, हर, हर नंबर क्या होता है, कॉम्प्लेक्स नंबर होता है। अब प्रॉपर्टी क्या यूज होती है इसमें, क्या यहीं पर हमारी एक प्रॉपर्टी मिल जाती है, क्या, क्या, क्या प्रॉपर्टी मिल जाती है, Z equal to A plus I B. If real और real और part of Z is equal to zero, that means A equal to zero, तो जेड किसके इक्वल होगा, जेड हमारा इक्वल हो जाएगा आई बी के, ठीक है। इसको हम बोलते हैं purely imaginary number. If imaginary of Z equal to zero, B equal to zero, तो जेड किसके इक्वल होगा, जेड इक्वल होगा किसके, ए के equal. It is called purely real number, purely real number.
It is called purely real number, it is called purely imaginary number. ठीक है, यहाँ पे एक प्रॉपर्टी आ गई कि अब देखिए कि अभी हमने यही तो बोला, क्या बोला कि क्या हमारे पास जो ये टू है क्या वो Complex Number है या नहीं? हाँ है, लेकिन हम इसको प्योरली रियल नंबर बोलते हैं जब हमारे पास इमेजिनरी पार्ट जीरो हो जाता है। तो यहाँ पे हम इस, इस प्रॉपर्टी का यूज़ भी कर सकते हैं, फर्स्ट वन। फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है हमारे पास algebra of complex number. Next आता है हमारे पास algebra of complex number, algebra of, algebra of complex number. Algebra of complex number का क्या मतलब है? नंबर वन, ठीक है, अलजेब्रा में क्या आता है? Addition, addition of complex number. मैं सीधा इसको एग्जाम्पल से लेके आपको बताऊंगा एडिशन क्या होता है। क्या लेट दो Complex Number है, Z one equal to two plus three I, second one is Z two four plus three I. ठीक है, तो अगर मुझे Z one plus Z two लेना है तो वो किसके इक्वल होता है? Two plus three I plus four plus three I add कर दीजिए, रियल रियल पार्ट को ऐड कर दीजिए और इमेजिनरी इमेजिनरी पार्ट को, तो सिक्स प्लस नाइन आई हो जाएगा। सिंपल एडिशन हो गया। एडिशन के बाद हमारे पास आता है second one subtraction, subtraction of of complex number. Subtraction of complex number क्या होता है? अगर मेरे पास Z one equal to two plus three I है, Z two equal to four plus three I है, तो Z one minus Z two क्या होगा? Z one minus Z two will be equal to two plus three I minus four plus three I, that means two minus four and plus three I minus three I. इसको एट कर लेते हैं, थोड़ा सा क्लियर हो जाएगा। Eight I, that means two minus four minus two. मैंने आपको बोला था, पहले भी मैं आपको बोल चुका हूँ कि जब भी आप क्वेश्चंस या कोई भी चीज़ मैथ्स में समझते हैं तो आप लोग साथ-साथ कॉपी लेके बैठिए और लिखते जाइए। बहुत सिंपल सी चीज़ बता रहा हूँ। Addition, subtraction, now multiplication.
मल्टीप्लिकेशन बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ मैं नहीं बता रहा, मल्टीप्लिकेशन ऑफ ये नहीं, बहुत सारी लिखी हुई हैं, अभी बताता हूँ मैं कौन कौन सी इसमें लिखी हुई हैं, पहले एक बार ये क्लियर कर देता हूँ। Multiplication of complex number, multiplication of complex number में क्या होगा, Z one into Z two multiply करना है, ठीक है। जेड वन क्या ले लेते हैं, जेड वन हम ले लेते हैं two plus three I, Z two हम ले लेते हैं फोर माइनस आई, ठीक है, two plus three I four minus I, तो ये जाएगा two into four minus I plus three I into four minus I. इन सब चीज़ों से आप बच्चों घबराना मत, बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ है, बस एक बार कॉन्सेप्ट को, any number which can be written as in the form of A plus I B is called complex number, ठीक है। तो ये मल्टीप्लाई कर देंगे, two into four eight minus two I, directly मैं कर सकता हूँ, थ्री फोर जा ट्वेल्व, इतना आप लोग टेंथ पास करके आए हैं, minus three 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 I square and the eight twelve plus ये हो गया eight twelve minus two ten I, I square is minus one minus one, तो ये हो जाएगा eight plus ten I plus three that is equal to 11 plus 10i, that is that is multiplication of complex number. फिर मल्टीप्लिकेशन आया, ऑब्वियस सी बात है, सबके दिमाग में एकदम होगा। आप सर डिवीजन वाला बताएंगे, क्यों नहीं बताएंगे, डिवीजन वाला भी एक्यूरेट है। फोर्थ वन है डिवीजन ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर, है ना, division of complex number, division of complex number, that means z1 upon z1 upon z2 is equal to, uh, फिर वही एग्जांपल कोई ले लेते हैं, z1 equal to क्या टू प्लस फोर आई और z2 क्या ले लें फोर माइनस थ्री आई। तो z1 क्या हो गया two plus four I upon four minus three I, ठीक है। कंजुगेट, ये आयोटा है क्या एक्चुअल में, आयोटा स्क्वायर रूट ही है। आपको ध्यान होगा कि जब हम स्क्वायर रूट अगर हमारे पास four plus root three and four minus root three करते थे, है ना, फोर माइनस रूट टू, तो हम कैसे करते थे फोर प्लस रूट थ्री, है ना, और फोर प्लस रूट टू से मल्टीप्लाई कर देते थे न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में, four minus root two four plus root two, इस तरह हम मल्टीप्लाई कर देते थे। मतलब इसके ये स्क्वायर रूट के वाली जो टर्म की नेगेटिव ले लेते थे। तो टू प्लस फोर आई हम क्या करेंगे फोर प्लस थ्री आई से मल्टीप्लाई, इसको हम कॉन्जुगेट, अभी मैं बताऊंगा कॉन्जुगेट क्या होता है, कॉन्जुगेट भी अभी मुझे आगे बताना है। जेड और ये फोर प्लस थ्री आई, हाँ four plus three I, two plus same लिख दिया था मैंने, यह माइनस था, है ना, तो ये हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर दीजिए, two into four plus three I, four plus four I into four plus three I, simple सा है, four square minus three I square, ये हो गया। आप आगे सॉल्व कर सकते हैं, आगे मैं इसको ज़्यादा वो नहीं दे रहा, आगे नहीं बढ़ रहा। हाँ, मैं ये बता रहा था बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ है, कोई भी चीज़ हम नंबर्स पढ़ते हैं तो हमारे पास कौन कौन सी प्रॉपर्टी आती है, क्लोजर प्रॉपर्टी, क्लोजर प्रॉपर्टी है ना, क्लोजर प्रॉपर्टी होती है, एक होती है हमारे पास क्लोजर होती है और कम्यूटेटिव, कम्यूटेटिव है ना, एसोसिएटिव। कोई भी नई चीज़ पढ़ते हैं तो हम इस तरह की प्रॉपर्टीज़ होती है, एसोसिएटिव, ये सब आपने फोर्थ फिफ्थ क्लास में पढ़ी होगी, या फिर डिस्ट्रीब्यूटिव है ना, ये सारी प्रॉपर्टीज़ होती है, ठीक है। क्लोजर, कम्यूटेटिव, एसोसिएटिव, डिस्ट्रीब्यूटिव, इस तरह की ये प्रॉपर्टी। मैं इसको एक बार मैं इसको सीधा बुक में ही ले चलते हैं, बुक में थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ, है ना, बुक वाला ही मैं आपको बता देता हूँ क्लोजर प्रॉपर्टी क्या होती है। बहुत ज़्यादा ये इसका यूज़ नहीं है तो मैं थोड़ा सा मैं आपको ये रहा क्लोजर लॉ, है ना, क्लोजर लॉ, ये रहा क्लोजर लॉ का क्या मतलब, अगर मेरे पास दो Complex Number है तो उनका सम भी Complex Number होगा। अरे सारे नंबर्स हमने कॉम्प्लेक्स बोल दिए तो उनका सम तो होगा ही होगा। कम्यूटेटिव लॉ, कम्यूटेटिव क्या होता है, A plus B equal to B plus A, इस तरह की होती है। ऐसे ही एसोसिएटिव जेड वन प्लस ऐसी मल्टीप्लिकेशन में होता है। एग्जिस्टेंट ऑफ आइडेंटिटी, आइडेंटिटी का क्या मतलब होता है, आइडेंटिटी, आइडेंटिटी मतलब होता है कि हमारे पास आइडेंटिटी, आइडेंटिटी का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ हमने प्लस किया वही चीज़ रह जाए, सेम रह जाए। क्या अगर मैं टू में क्या प्लस करूं कि टू रह जाए, टू में हम क्या प्लस करें, ज़ीरो, तो जीरो को हम क्या बोलते हैं, आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी। ये सब फोर्थ फिफ्थ सिक्स तो सेम इसी तरह। इनवर्स, एडिटिव इनवर्स, इनवर्स का मैं अभी डिटेल में बताऊंगा, एडिटिव इनवर्स एंड आइडेंटिटी अभी थोड़ा सा मैं बताता हूँ। मतलब इस तरह की ये सारी प्रॉपर्टीज़ मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा, मेन मेन है, ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसका ही काम करेंगे, इसी से यूज़ करेंगे। नाउ नेक्स्ट आता है हमारे पास fifth one, inverse, inverse of complex number, है ना, टेढ़ा हो गया थोड़ा, इसको सीधा कर लेते हैं, ए, हो गया सीधा। इनवर्स ऑफ Complex Number, सबसे पहले दो तरह के इनवर्स होते हैं, एक होता है एडिटिव इनवर्स, जेड है, इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा? माइनस जेड। इसका एडिटिव इनवर्स, इनवर्स का मतलब होता है कि अगर हमारे पास आइडेंटिटी, सब इनवर्स को समझने से पहले हमें आइडेंटिटी पता होनी चाहिए। जेड में क्या ऐड करें कि वो जेड रह जाए, तो हमारे पास क्या आएगा? Zero. This is the definition. What we will add in Z and we get Z, that is zero. Zero is called additive identity. Additive identity हर एक की होती है वो, ठीक है। फिर इनवर्स, इनवर्स क्या होता है? इनवर्स की डेफिनेशन क्या होती है कि जेड में क्या ऐड करे कि वो आइडेंटिटी आ जाए। किस, किसी भी, चाहे मल्टीप्लिकेट जेड में क्या ऐड करे कि वो एडिटिव आइडेंटिटी आ जाए, ठीक है। तो वो क्या ऐड करते हैं हम? Minus Z. इसको हम क्या बोलते हैं? एडिटिव आइडेंटिटी का क्या मतलब है? ज़ीरो आ जाए, तो इसको हम बोलेंगे एडिटिव इनवर्स, एडिटिव इनवर्स। फिर सेकंड वन आता है हमारे पास multiplicative inverse. Multiplicative inverse, multiplicative inverse क्या होता है? बहुत क्या मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है हमें। आई-, सबसे पहले आइडेंटिटी होता है। आइडेंटिटी कौन सी identity? Multiplicative, multiplicative identity. Multiplicative identity क्या होती है? जेड में क्या मल्टीप्लाई करे, जेड में क्या मल्टीप्लाई करे कि वो जेड रह जाए, तो क्या वन, सीधा सा लॉजिक है। तो वन को हम क्या बोलते हैं? मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, ठीक है। फिर हमारे पास आता है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जेड में हम क्या मल्टीप्लाई करें कि वो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी आ जाए। एम आई, एम आई लिख देते हैं ना, multiplicative identity, that means one आ जाए। तो हम क्या ऐड करेंगे? वन अपॉन जेड। तो वन अपॉन जेड को हम क्या बोलते हैं? मल्टीप्लिकेटिव, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स।
मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो हमने ये पढ़ा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। मैं बार बार कह रहा हूँ, कोई भी नंबर जिसको हम ए प्लस आई बी की फॉर्म में लिखते हैं that is called complex number. Complex number के बाद मैंने उसका ये बत, मैं एक बार फिर से रिकॉल करा देता हूँ कि Complex Number क्या होता है। उससे सबसे पहले मैंने आपको बताया था आइडेंट वो स्क्वायर रूट में square root of iota, square root of iota क्या होता है, square root of minus one, इसको हम आयोटा बोलते हैं। आयोटा को हम इमेजनरी पार्ट बोलते हैं, इमेजनरी, इमेजनरी नंबर बोल सकते हैं, इमेजनरी नंबर, ठीक है। इसको आई जहाँ भी लग जाता है वो इमेजनरी नंबर हो जाता है। फिर मैंने आपको इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ बताई थी। फिर मैंने आपको बताया Complex Number क्या होता है, ए प्लस आई बी, इसको हम रियल पार्ट बोलते हैं, फिर इमेजनरी पार्ट बोलते हैं। फिर जेड इक्वल टू टू, क्या ये Complex Number है? यस, हर नंबर Complex Number होता है, क्योंकि अब मैंने आपको ये बताया था कि क्या नाम है, नेचुरल नंबर होल को होल नंबर बोलते हैं, होल नंबर को इंटीजर्स बोलते हैं, इंटीजर्स को रेशनल नंबर बोलते हैं, रेशनल नंबर को रियल नंबर बोलते हैं, रियल नंबर को Complex Number. फिर मैंने आपको एक प्रॉपर्टी बताई थी इसमें कि अगर हमारा रियल पार्ट जेड है तो वो ए, तो ए जीरो हो जाएगा, तो हमारा आई बी, इसको हम प्योरली इमेजिनरी नंबर सिर्फ आयोटा होता है। फिर प्योरली रियल नंबर मैंने आपको बताया कि अगर इमेजिनरी जीरो है तो वो रियल नंबर, ये मैं इससे लिंक करना चाहता था। फिर इसके बाद मैंने आपको बताया algebra of complex number, algebra में एडिशन बहुत सिंपल, सब्ट्रैक्शन बहुत सिंपल, आ, फिर मल्टीप्लिकेशन बहुत सिंपल है, मल्टीप्लाई कर दीजिए। वही जैसे हम आई, जहाँ भी आई स्क्वायर आएगा, बस यहाँ पर ये मेन पॉइंट है, आई स्क्वायर जहाँ आएगा उसको हम माइनस लिख देंगे। फिर division, division of complex number, division में क्या इसके four plus three I, four minus three I लिया था, है ना, कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर दिया। फिर उसके बाद हमने क्या बताया, इन्वर्स दो तरह के, एक एडिटिव इन्वर्स, इन्वर्स को कभी भी इन्वर्स को फाइंड करने से पहले हमें आइडेंटिटी पता होना चाहिए। आइडेंटिटी क्या होता है, क्या ऐड करें कि वही रह जाए, आइडेंटिटी अपने आप में। इन्वर्स उल्टा, क्या हम करें कि वो आइडेंटिटी आ जाए। फिर मल्टीप्लिकेटिव इन्वर्स, क्या मल्टीप्लाई करें कि वो वन जेड रह जाए, क्या हम उसमें इन्वर्स, क्या हम उसमें मल्टीप्लाई करें कि वो मल्टीप्लिकेटिव इन्वर्स हो जाए, वो सॉरी आइडेंटिटी हो जाए, ठीक है, इस तरह। फिर उसके बाद आ, हाँ सिर्फ इतना ही, अभी तक मैंने इतना ही बताया। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, अब then after multiplicative inverse आगे चलते हैं हम conjugate of a complex number. ये हमारा कौन सा पार्ट हुआ था, fifth part. Now six part, conjugate of a complex number, conjugate of complex number.
Conjugate of a complex number, अगर मेरे पास z equal to a plus i b है, ठीक है, तो इसका जो कॉन्जुगेट होगा वो क्या होगा, कॉन्जुगेट गेट है ना, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, उतना ही उतना दिखेगा। Conjugate of a complex number, इसका जो कॉन्जुगेट होगा z equal to a minus a plus i minus b, है ना, हम इस तरह लिखेंगे a minus i b. Replace, सीधा सा लॉजिक है, replace imaginary of z by minus imaginary of z, replace b by minus b, सीधा इसको हम इससे रिप्लेस कर देते हैं। Replace imaginary of z by minus imaginary of z. For example, for example, example लेते हैं हम इसमें z, z equal, first example z one equal to four plus three i, z one bar से डिनोट करते हैं हम इसको, जेड बार से डिनोट करते हैं, z one bar four minus three i. Second, अगर मेरे पास z one equal to minus four minus three i, then z one bar equal to minus four plus three i. Only replace minus three by, only replace minus three by three, replace, replace minus three by three, uh, now, uh, uh, minus three by three, तो सेकंड थर्ड ये हो गया। कई बार क्या होता है, मैंने इसीलिए इसको इमेजनरी बाय इमेजनरी, कई बार क्या होता है अगर कॉन्जुगेट हम लेते हैं, हमने स्क्वायर रूट में पढ़ा जैसे minus two plus root three, तो कई बार हम क्या करते हैं कि हम इसको ले लेते हैं plus root two plus three, है ना, ये इसका काम, लेकिन इसमें हमेशा इमेजनरी पार्ट वाले को नेगेटिव लेना, ठीक है, दैट इज कॉल्ड कॉन्जुगेट। या जेड वन इक्वल टू अगर मेरे पास minus four plus three i है तो इसका जो कॉन्जुगेट होगा minus four minus three i, इस तरह ये इसका कॉन्जुगेट हो गया। फिर सेवन्थ प्रॉपर्टी हम बताते हैं क्या, modulus of complex number, modulus of complex number, modulus निकालते हैं। मॉडुलस क्या होता है Complex Number का, जेड अगर मेरे पास है ए प्लस आई बी, तो z modulus square root of a square plus b square, that हम इसको भी इस तरह लिखते हैं क्या, रियल ऑफ जेड का स्क्वायर plus imaginary of Z का स्क्वायर। ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा, पॉजिटिव ऑलवेज, कभी भी नेगेटिव नहीं होता। अगर मैंने जेड बार का लिया मॉडुलस, ठीक है, फर्स्ट ये लिया, सेकंड ये लिया, नाउ अगर मैंने जेड बार लिया तो वो क्या आएगा, ए माइनस आई बी, तो क्या होगा, square root of real of Z का square plus real of imaginary of Z का स्क्वायर। तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, A square plus minus B square, दोनों सेम रहते हैं मॉडुलस, ठीक है। ये मत कर देना कि क्या नाम है या माइनस लगा दें, नहीं, प्लस दोनों इमेज। इसीलिए मैंने ये डेफिनेशन थोड़ी सी मैंने ये डेफिनेशन अपने अकॉर्डिंग लिख दी, real of Z plus imaginary of Z का स्क्वायर। इमेजनरी क्या है इसमें, A plus I minus B, imaginary तो माइनस बी है। मैंने बताया था complex number which can be written as A plus I B form, तो it that means Z equal to Z bar, modulus दोनों के सेम होते हैं, ठीक है। अगर मैंने कहीं भी इसी प्रॉपर्टी को मैंने अगर कहीं भी लिखा, ब्लैक पेन ले लेते हैं कि ना, अगर मैंने कहीं भी ये लिखा z इंटू जेड बार, अगर दोनों को मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो A plus I B, A minus I B, that is A square minus I B square, तो ये कितना हो जाएगा, A square plus B square. थोड़ा सा बड़ा कर दिया तो ये Z square, mod of Z का स्क्वायर। कहने का मतलब क्या हो गया इसमें, अगर मेरे पास Z into Z into Z bar is equal to mod of Z का स्क्वायर, ये हमारी एक प्रॉपर्टी बन गई। नोट कर लीजिए, ज़रूरत पड़ सकती है कहीं भी। जेड अगर दोनों को मैंने मल्टीप्लाई किया, दोनों को अगर मैंने मल्टीप्लाई किया, Z into Z bar is equal to mod of Z का स्क्वायर। ये हमारी बेसिक कॉन्सेप्ट था। थोड़ा बेसिक कॉन्सेप्ट के बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं, कुछ क्वेश्चंस स्टार्ट करते हैं, है ना, एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। अब क्या एक्सरसाइज सिंपल सी है, एक्सरसाइज 5.1 एनसीईआरटी, एनसीईआरटी का हम स्टार्ट करते हैं। मैंने आपको बेसिक कॉन्सेप्ट को आप दो एक दो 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 तीन तीन बार देखिए। जैसे क्वेश्चन नंबर 1 मेरे को कहा है five I into minus three upon five I है। सेकंड क्वेश्चन मेरे को बोला है I raise to the power nine plus i raise to the power nineteen. On third question तीनों को हम एक साथ बताएंगे, i raise to the power minus thirty nine, multiply five से फाइव कैंसिल हो गया, minus three I square, I square को मैंने आपको बताया था हर एक को आई स्क्वायर माइनस वन होता है, दिस इज थ्री। ऐसी आई नाइन, आई नाइन को हम क्या ले सकते हैं, आई एट इंटू आई, पहले हम इवन नंबर में इसको लिख लेते हैं, आई एटीन इंटू आई, इसको हम लिख सकते हैं आई स्क्वायर की power square I plus I square की पावर नाइन इंटू आई, तो I square minus one, minus one का square into I plus minus one की पावर नाइन इंटू आई, तो ये हो जाएगा कि इवन, इवन है तो पॉजिटिव, ऑड है तो नेगेटिव आई, तो ये क्या हो जाएगा ज़ीरो। ऐसे ही ये हो जाएगा one upon I raise to the power thirty nine, है ना, I raise to the power thirty nine, तो आई से मल्टीप्लाई कर दीजिए न्यूमरेटर एंड डेनोमिनेटर में, तो कितना रहेगा I upon I raise to the power forty, I raise I upon I square की पावर ट्वेंटी। वैसे भी हम अपॉन में स्क्वायर रूट कहाँ रहने देते हैं डेनोमिनेटर में, नहीं, तो हमने इसे आई से मल्टीप्लाई कर दिया, आई स्क्वायर की पावर क्या हो गई माइनस वन, माइनस वन की पावर ट्वेंटी, that is आई, है ना, माई, और ये पॉजिटिव इवन नंबर आ गया पॉजिटिव, तो answer will be I. Now next आता है क्वेश्चन नंबर, देखते हैं question number, I think question number four five six seven, question number four five six seven, ये मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूँ, ये आप खुद ट्राई कीजिए। इसमें सिंपली एडिशन है, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ किस तरह के क्वेश्चन है, आप देखिए। फोर्थ में ऐड करना है सिंपली, फिफ्थ में ऐड करना है, सिक्स्थ में ऐड करना है, सेवन्थ में एडिशन है, एडिशन आयोटा आयोटा वाले एक साथ ले लीजिए एंड, uh, रियल नंबर वाले एक साथ ले लीजिए, बहुत सिंपल से है। हम एट्थ, एट नाइन टेन तीनों एक जैसे हैं, तो मैं, uh, एट्थ और नाइन्थ दो बता देता हूँ, टेंथ भी हम होमवर्क में देंगे, four five six seven tenth. Now question number eighth, eighth में क्या कहा है, one minus I raise to the power four, one minus I raise to the power four है तो क्या हम लिख सकते हैं one minus I raise to the power two raise to the power two. बहुत सिंपल, ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होगा, one plus I square minus two I. आप लोगों ने फॉर्मूला पढ़ा होगा, A minus B whole square, A minus B whole square, remember eighth class, A square plus B square minus two A B.
ये फार्मूला हमने यूज़ किया। I square minus one minus two i raise to the power two, one से वन कैंसिल हो गया, minus two i whole square, two two जा फोर आई स्क्वायर, तो ये हो जाएगा माइनस फोर, ये आंसर हो गया। Now question number ninth, ninth में क्या कहा है, सिंपल है। नाइन्थ में कहा है one upon three plus three i raise to the power three. अगर ये raise to the power three है तो ठीक है, ए प्लस बी का whole cube, a plus b raise to the power three, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square, इस तरह हो जाएगा। तो ठीक है, one upon three cube plus three i whole cube plus three into one upon three square into three i plus three into three i whole square one upon three, तो ये हो जाएगा one upon twenty seven, twenty seven i cube plus three three या नाइन, ये कैंसिल हो जाए, कैंसिल नहीं करते, एक बार पहले लिख लेता हूँ, nine into one upon nine into I plus three three, three से थ्री, सॉरी थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, तो ये हो गया nine I square. I think आगे आप लोग खुद कर सकते हैं, बहुत इजी है। One point twenty seven plus twenty seven i square into I, nine से नाइन कैंसिल हो गया, I minus nine. Now do yourself, complete it, complete your, complete it, अपने आप आप ट्राई कीजिए। Now question number eleven, question number eleven तो हम स्टार्ट करते हैं, है ना। इलेवेंथ में बहुत सिंपल है, उसने कहा है फोर, हमें z equal to four minus three i, question में कहा है find the multiplicative inverse, multiplicative inverse हमें फाइंड करना है इलेवेंथ, मल्टीप्लीकेट, मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स क्या होगा, one upon z minus one upon four minus three i. हम इसको क्या ले सकते हैं, four plus three i, four plus three i से मल्टीप्लाई कर दीजिए न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में, क्या रहेगा four plus three i, simple, four square minus three i. Exercise बहुत सिंपल है इसमें, एक बार कॉन्सेप्ट आप पकड़ लीजिए, बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी लेवल नहीं है। Four plus three i upon sixteen minus three three या नाइन आई स्क्वायर, तो sixteen plus nine twenty five, i square minus one four upon twenty five plus three upon twenty five i. तो इलेवन था, now twelfth and thirteen, इलेवेंथ आपके पास था, ट्वेल्व एंड थर्टीन में फिर से वही मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है, तो आप ट्राई करेंगे। होमवर्क में कौन कौन से हो गए। एक और है फोर्टीन, फोर्टीन्थ भी मैं एक बार बता देता हूँ, जिससे ये एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी इसी लेक्चर में, नहीं तो नेक्स्ट के लिए पड़ी रहेगी, सॉरी नेक्स्ट के लिए रह जाएगी, है ना। नाउ एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन्थ। फोर्टीन्थ में क्या क्या है, three plus I root five और three minus I root five, है ना। ये लीजिए, दिख नहीं रहा होगा, ध्यान नहीं दिया मैंने कैमरे का। Root three plus root two I minus root three minus I root two, तो जाएगा three square A minus I root five square, root three से रूट बाद में देखते हैं अगले स्टेप में, root three plus root two I minus root three plus I root two, root three से रूट थ्री कैंसिल हो गया, nine plus I square into five upon two root two I, तो ये जाएगा, है ना, nine minus five upon two root two I, तो ये जाएगा four upon two root two, I से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आई से मल्टीप्लाई, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू टू जा four, two I upon root two I square. आगे आप कर लीजिए, पीछे वाला आंसर आ जाएगा फोर्टीन क्वेश्चन, सिंपल सा है। तो आज के क्वेश्चंस मैंने कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ एक्सरसाइज में कराए हैं, कुछ मैंने होमवर्क में दिए हैं, सिंपल सिंपल से हैं, मैंने कुछ छोड़े हैं, four five six seven ten twelve thirteen, ये सारे क्वेश्चंस भी अगर आप एक बार कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे तो ये सारे questions hardly fifteen minutes, hardly fifteen minutes में आप लोग कंप्लीट कर लेंगे। इसलिए मैंने सिंपल सिंपल से आज आपको लग रहा होगा सर ने ज़्यादा क्वेश्चंस दिए हैं, कोई बात नहीं, कभी-कभी ज़्यादा क्वेश्चंस भी करने चाहिए, क्योंकि कल संडे भी है, कल छुट्टी भी हो सकती है, कुछ भी है, ठीक है। तो कभी-कभी ज़्यादा क्वेश्चन और पंद्रह मिनट के ही क्वेश्चन हैं, तो आप ये सब क्वेश्चंस कंप्लीट कीजिए। होप सो कि आज का टॉपिक कुछ नया लगा होगा, बिल्कुल सेपरेट सा, आपको अच्छा भी लगा होगा, क्योंकि आपने पीछे फोर्थ चैप्टर इंडक्शन थोड़ा लेंथी था लास्ट वाला। Now thank you very much, आप ये कंप्लीट करके रखिएगा।